बहड़े हाज़ारे भोले हामरे दिवाना रही ना मोले को जाओ ना रुकी भोरे भोरों की सारे को रुकी देदे जागा हादी ला यज़े हादी ला रुकी वा को रुकी देदे देदे देदेद सारे मुवड़ें. बढ़या सिताम भे झाल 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 मुद्धन्ना ने हमारे सभी आदमियों को मार दिया आज से पहले राज महल का खजाना कभी कम नहीं हुआ था इससे चिंती ठोकर मुदन्ना ने इसके बारे में गहराई से सूचा गाउं से लाए गए लगान और छीने वे अनाज को रास्ते में ही लूट लिया जाता था इसके लिए उसने एक चाल चली और सच का पता लगाया अगल बगल के गाउं में बहुत बलशाली वक्त है तो उसने एक लड़ाई की प्रतियोगिता करवा कर उसमें खतरनाक खेलों को शामिल किया और गाउं से आएवे यूको को एक शक्तिशाली इंसान के साथ चुनौती करवा कर उन्हें मरवा दिया और उसी समय उस लड़ाई प्रतियोगिता के बीच बिजापुर के दिलावर खान के सैनी राजा की सेना और मुदन्ना को मारने में विफल हो गए उसके बाद नायक मुदन्ना ने फैसला किया कि वो दिलावर खान और उसके सामराज्ज को समाप कर देगा अरे अपने आपको समहलोगो गया हुआ है व глट शिकायट करने गये थे राजा ने इन सब की आखे निकाल ली हम इसकी सजा उन्हें जरू देंगे आपार एंखे और में किसा हका उन्हें गरिया ज isn't जर जाए जरत एंवार! कुछ बैर्व जब चे सब्सक्राइब कि अब पुछ थे पुछ कि न में हिर्थ इसेकी थे हम धे दुन कि अ खुन के लिए शप्ती कि आ अ शर्षक्ट व्हक्त कि लिए बाहू का बल के लिए अन की ताकत की जरूरत सैनीकों का काम है डाक्षा करना इस राजमहल के लिए बलिदान देना ख्या हुआ जोश ज्यादा हो गया ऐसा कुछ नहीं है अच्छा तो रात को खाना निगा है क्या कि यह क्या शोर मचा रखा है शास्त्री जी और नायक आप हम से रोज यहीं बुलवाते हैं कि हमें बलिदान देना है इस राजमहल की सुरक्षा के लिए हमारा परिवार रास्ते पर आ गया है हम इस राजी के रक्षक हैं और हमारा कोई ख्याल नहीं रखता ऐसा क्यूं बोल रहे हो तुम लोग तुम राजमहल के लिए काम करते हो ना हाथ में पैसा है ना पेट में भोजन इस शक्ति कहां से आएगी मानिक सारे राजी की रक्षा हम लोग करते हैं और आप सभी लोग आराम से पेट भरके भोजन करते हैं बताई कहाँ का न्या है यह शास्त्री जी राजा का राजा आखे निकाल लेंगे आखेर हम क्या कर सकते हैं मतलब हमें कोई फाइदा नहीं हमारा कोई मुल्ली नहीं है कि हमारी मेहनत व्यर्थे शास्त्री जी अपने आपको शांत कीजिए और हालाथ को समझने की कोशिश कीजिए आप साब कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर सेनिक बनकर रहने वाले हम सब लोग आखिर राजा की बराबरी कैसे कर सकते हैं सेना नायक आप सब हमारे हम कदम हैं आप लोगों को क्या लगता है कि आपको कोई न्याय नहीं दिलाएगा महनत हम लोग करते हैं और हमारा फायदा वो लोग उठाते हैं वो बड़े लोग तो मेरे भाईयो आप लोगों को न्याय दिलवाने के लिए मैं खुद आगे बढ़के राजा से न्याय मांगूंगा ऐसे नार किये जीवन से तो बहतर है कोई एक अच्छा काम करके मर जाओं मेरा जीवन धन्य हो जाएगा मेरे सैनिक मेरे लिए भाई समान है और उनकी भलाई के लिए मेरे प्राण भी चले जाए तो भी कोई परवा नहीं लेकिन अब मैं पीछे नहीं हटूंगा सेनो नाइक मुदर्ना जी की जाए सेनो नाइक मुदर्ना जी की जाए सेनिकों को कश्च देने वालों के साथ क्या करना चाहिए जबना जये q a problem स्ट्सक्रलिक नहीं च्छों लाइब क है गरजा प्रणा महराज जी महराज जी नयक मुदर्ना सेनकों के साथ मिलके राजमहल के खिलाफ शड़यन तरचरत महरीं ये खबर बीकुल सच है जी माराजा जी मुझे खबर मिली है कि नायक मुद्धन्ना जीस राजमहल के विरुद्ध शड्यंत रच रहे हैं पहले वो बात सामने रखिए जैसी आ गया महराज नायक मुद्धन्ना जी इस राजमहल के विरुद्ध आपने सैनिकों को भड़काया है ये समाचार हमें गुप्चरों से मिला है बताईए क्या ये सकते हैं? शमा कीजिए एक नायक होने के नाते सैनिकों का भला बुरा पूछना क्या इस राज्य में गलत माना जाता है महराज? सैनिकों का भला बुरा सोचने के लिए हमारे महराज है ना मुद्धन्ना जी? महराज के सामने अगर कोई शिकायत करता है तो वो उसकी आखे निकाल लेते हैं उसे बेरहमी से मार डालते हैं तो वो लोग कहां जाएंगे? यह क्या बत्यमिजी है महराज को सजा देने का अधिकार है सिर्फ सजा देना ही राजा का अधिकार नहीं होता है महराज दिल में दया भी होनी चाहिए नहीं तो राजा कहलाने का अधिकार नहीं है यह शैतान जानते हो तुम किसके सामने खड़े हो कर बाते कर रहे हो मैं शैतान हूजा शाथ हो जाईए मुदन्ना जी इस मडकरी की धर्ती पर कई पीडियों से बहुत सारे युद्ध हुए है खाजानों की चोरी भी हुई है यहां पर लोग सही समय पर लगान भी नहीं भर रहे हैं इसमें आपके क्या सैनिको का कोई हाथ नहीं नहीं बिलकुल नहीं प्रजा को किसानों को व्यपारियों को कहा जाता है उनके साथ भेद भाव नहीं करना चाहिए लेकिन आपने अन्याय की सारी सिमाय पार कर दी है आज के युक का सत्य यही है दंडम, दश्गुनाम, भवेत और हम वही कर रहे हैं महाराज तोई, चुप हो जाओ मंतरी जी, इसने अपनी सीमा पार कर दी है इसे मेरी सभा में, इस राज महल के विरुद्ध सड्यंत रचने के अरोप में इसे यहां से निकाल देने का अधेश देता हूँ यह मेरी आज्या है जो आज्या महराज अपने सैनिकों की नया एकी बाते करके उनकी परिस्थितियों को आपके सामने रखकर मेरे मन का बोज उतर गया है इतने वर्षों तक इस राज महल की सेवा करने का उसर आपने मुझे दिया इसलिए आपका भारी हो अब मुझे आग्या दिजिये महराज झा फ करता इसलिए तक राज महराज ठल इसलिए आपका अब मेरे महराज आपका एतंüy रहे है झाल झाल हरे पापी यह तुमने क्या अनर्थ कर दिया सैनी को देर बद करो बंदी बनाओ इस राजद्रोही को मुझे क्यों पकड़ रहे हो छोड़ो मुझे यही है सैनिकों की शक्ति द्रोही तुम मुझे बंदी बना रहे हो तुम एक शैतान हो पापी हो नीच से भी नीच हो यही छोड़ो मुझे हमारे मुझे नायक जी को इस राज जी का राजा बनना चाहिए सही कहा तुमने उनमें कितनी हिम्मत है सैनिकों की आखे निकाली तो उसने राजा कोई जान से मार दिया ऐसे लोगों की वज़े से ही हम सभी सैनिक जीवित हैं वो पुन्याग्मा है वो हमेशा खुश रहे भाई आप तो शेर के समान हैं सब के सामने राजा कासर धर से अलग कर दिया भाई सारे सैनिक मिलकर आपको बंदी ना बना ले यह सोचकर मैं तो डर गया था मेरे भाईयों की उपर हाथ उठाने वाली को मैं कैसे छोड़ देता भले ही मेरे प्रान चले जाते लेकिन मैं अपने भाईयों को बचा लेता भरी सभा में राजा ओवन्ना नायक की हत्या करके सैनिकों को न्याय दिलवाने के लिए खड़ा होने वाला नायक मुदन्ना ने सारे सैनिकों का गौरब और सम्मान प्राप किया और उस रिक्त सिंगहासन पर राजा का उत्रा धिकारी छोटे राजकुमार का राज्य भिशेख हुआ और उस राज महल में राज्य की रक्षा करने के लिए नायक मुदन्ना ने उस राज्य का प्रमुख स्थान प्राप्त कर लिया हाँ बिटा मा बोल और कितना दूर चलना होगा बस थोड़ी ही दूर और है चलते हैं इसलिए मां नहीं बहन जी बहन जी वहां आपके यहां कुछ काम है तो बताईए ना मैं कर लूँगी अरे जाओ यहां से यहां कोई काम नहीं है चलो जाओ जाओ आजाते हैं कहां कहां से कि बेहन जी कुछ काम है तो बताइए ने बेहन जी बस एक समय का खाना मिल जाए आपका सारा काम अच्छे से करूंगी मैं बेहन जी जान ना पहचान ऐसे कैसे रखलू कुछ राखे ले गई तो चलो निकलो यहां से मा जिसके पास जाओ वो सिर्फ जाती और गोत्र की ही बात करता है यह सब क्या होता है मा इस दुनिया में अच्छे बुरे लोग तो होते ही है बेटा आईए मा जी यहां आईए बैया आपके घर में कोई काम है तो बताएए न यह मर्दों के रहने की जगे है और तो को अंदर आना मना है है लड़के हमारे अखाड़े में तुम क्या कोई छोटा मोटा काम करोगे अहां जी मैं आपके लिए भी कोई काम ढूंडता हूं ठीक है बैया तब तक आप हमारे घर में रह सकती है नसीब किसी को भी नहीं छोड़ता महादेव को भी कमंडल पकड़कर भिक्षा मांगनी धन्यवाद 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 क्योंडता है नस्या जा अजय को भी कि अव में आपके लिए्रावद क्योंडता है आप हैं रह जब को भी कि अहांगनी लिए धन्यवाद कर दोका है वोट्भी को भी की अधन्यवाद हुआ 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 है कि तुम्हारा नाम क्या है करने कम्मा तेरा पती कहां है वो गुजर चुके हैं गुजर चुके या मार दिया क्या पता किसी और के लिए उसे मार दिया हो इस गाओं में आवारा लोग बहुत हैं सभलकर दिखने में सुन्दर और मासूम लगती हो मा क्या हो मा तुम रो और यह पता हो ना क्या बात है अकेले होने पर यह दनिया गलत नजर से देखती है कषना कुछ सुनाता रहते हैं को मैं कुछ की का महीं करने दूगा मैं खुद काम करूँगा गाओं के जो पहल्वान जी उन्होंने अखाड़े में रहने वाले बच्चों का ही नहीं बल्कि पूरे गाउं के बच्चों की जिम्मेदारी मुझे सौपी है मुझे एमेड़े च्चों की जिम्मेदा के बाुले कि मुझे सकत्षी है कि अभया है कि यंदे बल्कि बच्च कुछों की जिम्मेदार है खरों के अजी कि एमने इमीद सकत wanna ñ नहीं घँ हन Stream इए च्मेड़े ज़िघर जड़े मुझे सक एम टुदब। झाल झाल वाँ, बाँ पढ़िया लाओ इसे मैं दिखाता हूँ, ऐसे करते हैं, बटको, गुरुजी, क्या हुआ, ये ना, बिना पूछे, गदा और सामान चुरा है, इसे समझाईए ऐसा नहीं करना है, कौन सी जाती का है, कौन सा कुल है, कुछ पता नहीं, नौकर बनकर आये, नौकर बनकर ही रहे ये गुरुजी, नहीं तो, हम लोगे सखाडे में आना बन कर देंगे, है, सुना, ये लोग क्या कह रहे हैं, तुम बस अपने काम से मतलब रखो, ठीक है, गुरुजी, मोर्गों नाचते देखकर, मुर्गी भी नाचने की कुशिश करती है, इसकी तरह, सिर्फ बातों से कुश्टी मत करो, लड़कर कुश्टी करो, चलो, शुरू करो, चलो, सुनिए आप लोग, चित्र दुर्ग के राजमहल से लगान वसूल करने के लिए ये सैनिक आये हैं, आप सब लोगों को जो देना है इन्हें दे दीजिए, अगर पैसे नहीं हैं, तो आप लोग अपने अपने पास से अनाज भी दे सकते हैं, गुरी जी, दिन बादिन हमारी हालत खराब होती जा रही है, ना बारिश है, ना काम है, खाने के लिए अनाज ही नहीं है, तो कहां से दे, तुम सबको पहले भी कितनी बार समझाया है कि हमें राज का कर चाहिए, चलो वसूल करो, सुरी, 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 वर्मा, अन्दर आओ, मा, ये सब लोग कौन है, मा, मेहनत करने वालों को बड़े लोगों के बारे में जानकर क्या करना है, मा, राजमहल कहां है, राजमहल के बारे में जानकर, तुम क्या करोगे, हम मजदूर हैं, चलो अंदर, झालों क्यानकर, झालों तुम क्या करना अन्दर आओ, जालों क्या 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 है, मेहल क्या है, आओ, झाल झाल कर दो करता है प्रणाम गुरुजी सेनको को देखके आप ऐसे क्यों डर दे गुरुजी वह क्या है बेटा महल के नायक का नाम सुनकर थोड़ा डर लगता है मुद्दन्ना बहुत खतरनाक है उसी का डर है क्या वो कोई राजा है जो उससे डरते हैं नहीं बड़े बड़े राजा भी उसका से किस्से हैं बहुत ही कम उम्र में जवानी के दहलीज पर कदम रखते समय अपने राजा के मर जाने के बाद उनके छोटे भाई लिंगा नायक का राजिविशेख होता है उसके पश्यात मुद्दना नायक राजा लिंगा नायक की गुरूरता पुरुवक हत्या कर देता है तत्पश्यात वहां के राजा होते हैं रंगंपपा नायक ये कहानी उनी के काल की है सिर्फ दो दिन के अंदर आप लोगों को लगान भरना होगा सुनिए बंधुओं राज्महल से संदेशा आया है इस साल सब को जादा लगान भरना होगा अनाज भी सबको जादा देना होगा ऐसा कह रहे हैं वो लोग जो इसमें है मैं वही पढ़ रहा हूं गुरुजी इस बार बारिश नहीं होने की वज़ह से खेती नहीं हुई लगान माप करने के लिए पत्र लिखें ना स्वामी जी लगान ना भर पाने के करण लोग आत्मत्या कर रहे हैं गुरुजी कुछ कीजिए न ठीक है बंधुओं मैं अपनी तरफ से राजाजी को पत्र लिखकर उनसे विनंती करूंगा प्रणाम गुरुजी जलते हैं आपका ही सहारा है चलो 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 कि मालिक यूं है लगान क्यों नहीं भरा इस साल खेती में बहुत नुप्सान हुआ है तो लगान की मादभी के लिए हमारे गुरु जी राजा को पत्र लिखने ही one पढले हैं तेरा गुरु हमारे मालिक का कोई जीजा है या भांजा है जिसके बोलने से मालिक लगान वसूल करते हैं मालिक लगान वसूल करने के लिए सैनिक आ रहे हैं मालिक और गाउं वालों के उपर ओपर अध्या चार कर रहे हैं मालिक। इस तरव श्विआ रहे हैं वह गुरुजी अब हम क्या करें। आने दो, घबराव मत, उन लोगों को भी प्रसाद गरण करने दो, कुछ दे कर भेजो के तो ही वो लोग जाएंगे, ठीक है गुरुजी, आप लोग घबराईये मत, आप लोग प्रसाद गरण कीजिए, बेटा इन्हें भी दो, बेटा इन्हें भी दो, यहाँ पर शिव जी क पहले ही सब कुछ लाकर रख दो, मालिक, इस वर्ष बारिश और खेती दोनों ने हमारे साथ धोखा किया, खाने तक का अनाज नहीं मिला है, ऐसे में हम लगान कहां से देगा, खाने के लिए अनाज नहीं है, फिर भी तुम लोग भूखे तो नहीं मरे ना, सारे घरों में अनाज जो छुपा कर रखे हो, उसे निकाल कर गाड़ी में डालने के लिए कहो, वरना हम लोग खुद ही निकाल लेगे, नहीं मालिक, हमारे गाह में बहुत गरीब लोग हैं, हमारे घर में हम दोनों ही हैं, हमारे पास जो है, उसे ले करके जाए, हम दोनों आपके पहर इन्हें रोखेंगे तो आपको नरक में जाना पड़ेगा मालिक, हमें रोकने वाला तू कौन है, अच्छा तू यहां खाना खाने आया है क्या, महादेव, रक्षा कीजिए, अच्छा होगा, तुम यहां से चुप-चाप चले जाओ, आप गौन हो बेटा? नायक मुदन्ना का सेन अधिपती, तुम्हारा नायक कोई राजा तो नहीं है, जब तुम्हारा नायक ही ठीक नहीं है, तो तुम लोग ऐसा करोगे ही, न्याय नीती धर्म का पालन करना सीखो, मेरे सामने फालतू की बाशुरी मत बजाओ, हमारे हाथों मरने से पहले तुम्हारा ये सारा खेल अब ज्यादा दिनों तक नहीं चलेगा, हमें शमा कर दीजिए, आपके साथ बुरा हुआ, ये स्थान हमारे लिए उचित नहीं है, चलो चले कि बज़ हुआ है सिद्धेश्वर इस नायक मुद्धन्या के अर्ट्यचार के वज़ा से इस राजी के लोगों के साथ बहुत बुरा हो रहा है अब शेव ही कुछ बला करेंगे साथू इसी ने तुमसे कहा था ना कि नायक मुद्धन्या कोई राजा नहीं है तो हमें ही उपदेश तुनाएगा क्या बंदी बना लो इसे मॉले इस देखिये रहा हमारी हालत बहुत खराब है यह बनाने के बात भी उन लोगों ने आपकी बातों का भी मान नहीं रख मेरे घर को लूट लिया अन लोगों ने अब हम हम क्या करें अनकी देखमाल के लिए सेनिक कैडा है लेकिन निवस्त गुरू का कौन है क्या कि उन सैनिकों से अकेले मैं लड़ पाऊगा क्या उनसे लड़ने की उम्र है मेरी हमारे पास सैनिकों से भी ताकतवर लड़के हैं लेकिन उससे क्या फाइदा सिर्फ पल से कुछ नहीं होता लड़ने के लिए हिंबत भी चाहिए सही कहा सही कहा आपके बात बिल्कुल सही है अगर हम सब लोग एक हो गए ना तो वो सैनिक मिलकर के भी हमारा उजाला आता है और वो उजाला आने वाला है उसे शिव का आशिरवाद प्राप्त होगा वो धर्ती भी चीर सकता है तर्या से मोटी निकाल सकता है दुष्टों का संहार करके कर्ष्ट दूर करेगा जैसे खंबा फार कर श्रीहरी बाहर निकले थे वैसे ही वो बाहर निकलेगा हमारे लिए उस दिव पुरुष्ट जन्न लिया वो यहां आने वाला है सर क्टें हमारे वो अ कैले अ करेक्वा फुरूंग यह यहांक्वान फिरोफ बाहर निकले ताह blij हमारे विएए उन्हेर प्रृब झालो है, प्रुब झालो है, युझ मेझाद झालो है. झाल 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 आजी झाल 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 यह झाल गुरुजी जिन जिन का समान था उन सब को पूर्ण रूप से लोटा दिया है जो गाउं से लेकर गया था वो सब लोटा करा आया हूं बाकी जिन जिन का बचा है उन्हें आप दे दिजीicher उतर, उतर, नीचय उतर, लूट के सब्सक्राइब उतर, टो दो जो पाइल उनको दो लेकर चलो बहुत बारी है और देखो गिरना चाहिए प्रमृट लगो अराम से लेकर शाय नहीं इतना वजन लग रहा है क्या है इसमें कि जडरा इसे खोल लो खोल जा मैंने लगान और पैसे नहीं दिये तो सैनिकों ने धमकी दिखी महल में चलकर तुझे दासी बना देंगे मुझे इसमें डाल के ले जा रहे थे और इतने में आप लोग आपका गाउ कौन सा है मैं छोड़ के आ जाऊंगा मेरे माँ बाप नहीं है आप मुझे गाउं छोड़ेंगे तो वो सैनिक मुझे फिर से उठा कर मेहल ले जाएंगे क्रिप्या करके क्रिप्या करके मुझे यहीं रहने दीजिए सुनो बेटी अगर तुभारा कोई नहीं है तो तुम इनके साथ रह सकती हो बेटी हमारे साथ इसमें सोचने वाली क्या बात है आपकी वी उमर हो गई है घर में रहेगी तो हाथ बटाएगी ना आपका गाहँ वालों को अच्छा लगता है तो ठीक है आजाओ बेटी जाओ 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 जब हो झाल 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 क्या हुआ सीता? बहुती परिशान लग रही है। क्या हुआ? मा ने कुछ कहा? इतनी गहरी सोच में क्यों हो? जो जिसका है उन्हें लोटा देता हूँ क्योंकि वो उन्हीं गरीबों का है। तुमसे प्यार भी तो है। सुनो, धीरे धीरे अपने सैनिक और गाड़िया गायब हो रही है। और साथ में सामान भी जरूर इसमें किसी की चाल छुपी हुई है। सही कहा भाईया, अब हम क्या खने बताईए। यह सब जानकारी प्राप्त करने के लिए राज महल में कीड़ा उत्सों करवाना होगा। सब लोग गउं गउं जाकर इसकी सूचना पहुचा दो। जैसिया आप किया गया। शनो, सुनो, सुनो, राज महल में उत्सों होगा। सब्सक्राइब आजाई सूना सुना सूना तुमने क्रेड़ाइब सब में जीतने वाले को राजा के साथ भोजन और पुरसकार भी मिलेगा तुम जाओगे जाने और लड़ने के लिए मैं हमेशा तयार रहता हूं लेकिन हमें सैनिकों ने पहचान लिया तो इसलिए तो कहती थी सैनिकों के विरुद लड़ने से अच्छा उनके सामने जाकर और पुरसकार जीतो तुम और तुम्हारे सभी साथ ही राजा की शाबाशी लो और विश्वास भी जीतो अपनी परिशानी को दूर करने के लिए नायक जी के मन को जीतना जरूरी है नायक वो अपने घर का नायक है तो मुद्धन जी का दिल जीतो वो बहुत बड़ा राक्षस है ऐसे लोगों का दिल जीतना जरूरी है क्यूं अंगुली माल का मन बुद्धा ने भी बदला था ना जो भी सच्चाई से लड़ता है वही जीता है क्रीडाउट सब में तुम्हा तुम्हारे साथ ही भाग लो और जीतो बस यहीं मेरी इच्छा है तुम जाओगे ना अपने साथियों को लेकर बोलो ना जाओगे ना हूँ से अजय को लेकर दाओगे है करे ले भाग करोब जा था यहां ठाओगे है करे लोनी सबसारा जाओगे है. भाटे भाचे बागे है कर दूम ऐरे का है से खुम है। है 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 हुँ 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 पुर्थ वोगता के लिए सारे लोग आगे हैं शुरू करें हुँ सुरो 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 इस क्रिड़ा पृतियोगिता में सारे नएने खेलों का आयोजन किया गया है और जो भी इस पृतियोगिता में भाग लेगा और बात में जीतेगा उसे हमारे नायग मुदन्ना जी राजा के हातों से खास पुरुसकार दिलवाएंगे तो सभी पृतियोगि लड़ने के लिए तैयार हो जाए और जीत हासिल कर पुरुसकार प्राप्त करें और आप राजा जी इस पृतियोगिता का शुभारंब करेंगे वो कह रहे खेल शुरू करता है चल उठजा बेटा उठजा चल बहां दिखा अब तुछे इनका बूतरों को उड़ाना है नए नए उड़ाना होगा बेटा उड़ाते अरे उड़ाना हो उड़ाते बेटा इस इस उड़ाना स्वारा के विफाना है कर दोनी ऐतरों कि लिएवारा क्वार आप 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 हाहा एद वाहा हाहा मजा आरा है मजा करता है सबी लोग सुने इन चुनोटियों को पार करने के बाद जो भी खंबे में लगी हुई, इस तल्वार को निकालेगा वो ही असली भलशाली आदमी माना जाएगा, उसे पुरस्कार के साथ सम्मान मिलेगा. सुना तुमने वर्मा जो इन सारी चुनोतियों को पार करेगा वो मुंदन्ना से मिल पाएगा हम भी सारी चुनोतियों को पार करके उसे अपनी परिशानी बताएंगे हाँ मैं इसमें भाग लेता हूँ है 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 वर्वा एक चनौती मेंने जीत ली अब अगली चनौती जीतनी है तुम्हें मुझे हिफाज़त से घर पहुचाना है यहां की लोगों को देखकर ऐसा लगता है यहां कोई आम लोग नहीं है सारे ताकतवर लोग लग रहे हैं यहां की सारी चनौतियों में मैं ही भाग लेकर मुद्धन्ना जी से न्याय मांगूंगा झाल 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 बढ़िया सी ताम बे प्पख़ झाल जो प्रोड़े झाल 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 मुद्धन्ना ने हमारे सभी आदमियों को मार दिया आज से पहले राज महल का खजाना कभी कम नहीं हुआ था इससे चिंती ठोकर मुद्धन्ना में इसके बारे में गहराई से सोचा गाउं से लाए गए लगान और छीने वे अनाज को रास्ते में ही लूट लिया जाता था इसके लिए उसने एक चाल चली और सच का पता लगाया अगल बगल के गाउं में बहुत बलशाली वक्त है तो उसने एक लड़ाई की प्रतियोगिता करवा कर उसमें खतरनाक खेलों को शामिल किया और गाउं से आयवे यूको को एक शक्तिशाली इंसान के साथ चुनौती करवा कर उन्हें मरवा लिया और उसी समय उस लड़ाई प्रतियोगिता के बीच भीजापूर के दिलावर खान के सैनी राजा की सेना और मुदन्ना को मारने में विफल हो गया उसके बाद नायक मुदन्ना ने फैसला किया कि वो दिलावर खान और उसके सामराज्ज को समाप कर देगा भाया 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 वो वर्मा कहां पर रहता है उसका पता लग गया है कहां रहता है वो बास के गाउं के अखाडे में रहता है वो भाया आप मुझे मौका दीजिए मैं अभी सैनिकों के साथ जाकर उस वर्मा और उसके सभी दोस्तों का सिर काट दूंगी और आपके चर्णों में पेश करूंगी नहीं बेटी ये बहुत ही खत्रे वाला काम है अगर इस मामले में कोई अन हो नहीं हो गई तो मैं बर्दास्त नहीं कर पाऊंगा बेटी मुझे एक मौका तो भईया उस वर्मा और उसके दोस्तों की आज ही छुट्टी कर दूंगा उन सब का सर काट कर हाथ की चर्णों में चढ़ा दूंगा बहुत अच्छी बात बोली तुमने उन कमीनों की आज की रात आखरी रात होनी चाहिए जाओ तुम हुआ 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 है ओ भाई वर्मा वो सीता हमारे साथ रहकर हमें धोका दे रही थी इसलिए कहते हैं प्यार मौत के समान है लेकिन सच में उसने गाओं में रहकर बहुत बड़ा नाटक किया है यकीन नहीं हो रहा मुझे तो ऐसा लगता है कि वह मुदन्ना की है ऐसा लग रहा है कि अब हम में से कोई भी राजमहल के प्रकोप से बच नहीं पाएगा कि वह थाओः बड़ा है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है मजाय बहुआ है बहुर बहुर अझाई असली मजा आजाओ तो ही मुदन्ना का असली भाई है चोटे शाबाद आजाओ मुझे लगा मेरा भाई वर्मा का सिर काट के लाया है लेकिन उसने तो मेरे भाई का ही सर काट के मुझे भेज़ दिया ऐसा कभी सोचा नहीं था मुदन्ना से दुश्मनी करके बहुत बड़ी गल्ती बहुत बड़ी गल्ती करती इन सब का जिम्मदार मैं ही हूँ इसलिए इसका जवाब मैं दूंगा मैं दूंगा इसका जवाब हाँ मैं खुद उसका जवाब दूंगा यह क्या वर्मा तुम इतनी बड़ी गलती करोगे मैंने कभी सोचा भी नहीं था तुमने मुदन्ना के भाई का सर काट दिया क्या सोचकर मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई अगर मुझे पहले से पता होता कि सीता मुदन्ना के घर से है तो मैं कभी भी उसे यहां रहने के लिए नहीं कहता यह सब हमारे लिए ठीक नहीं मैंने तुम्हें सब पहले ही समझाया था ना लोगों को सिखाऊंगा सब की मदद करूं हमें डाल दी अब कौन बचाएगा तुम्हें देखो लडाई की शुरुवात में ऐसा होता है पहले अब हमें क्या करना है हमें वो सोचना है और उसके हिसाब से चलना है मुदन्ना के चाल को वर्मा ने अपने बल से विफल कर दिया है अब हम सबको एक जुट होका रहना है उसके सैनिक कभी भी यहां पर आकर वर्मा को बंदी बना सकते हैं हमें वर्मा को कहीं छुपा कर उसे बचाना है यह हमें करना पड़ेगा जो आक्या स्वामी जो आक्या स्वामी जी यह हमाही है तुप है यजवमा कर स़् मिल्या ई खञाद वत्या ही बना चुप ॉट्याओ कर सकति चाने हिएंया यह हमेमा में पया जी वहा को सर लुझे द खुझे उला कर वा मैं बन्ना हुझे थिय। कि कि कहां है वो वर्मा दर के भाग गया क्या यह तुम लोगों ने कहीं छुपा दिया है अब कहा गई तेरी हिम्मा चल सामने आ अगर तु सच में हिम्मत वाला मर्द है तो सामने आ बे सिधा कहा जा रहा था तुझे लगता तु पच्चा यहाँ रुख जाओ मुदन्नाम आप यहां वर्मा को सजा देने आये थे मारने के लिए नहीं इससे राज महले जाकर इससे राश्त्रों ही कहकर इससे बदनाम नहीं करना चाहते हैं हम बस सजा देना चाहते हैं झाहते हैं कर दो कर दो कान खोल कर सुनो हमारे राज्य में आज तक जितनी भी चोरिया हुई है जितना भी धन और ख़जाना लूटा गया है उनके पीछे इसका हाथ है आप सब ध्यान से सुनें राज्य में आज तक जितनी भी चोरिया हुई है जितनी भी हत्याय हुई है उन सारी घटनाओं के पीछे इसका हाथ है इसने हम सभी को धोखा दिया है इसे माफ नहीं कर सकते अीचर बत्व कर सकते दीचे पैस कर सकते चित्र दुर्ग की सारी प्रजा मैंने आप लोगों के सामने लाकेजी से खड़ा किया है यह वर्मा नाम का युवक हमारे राज महल के विरुद साजिश रचने की कोशिश कर रहा था इसने लगान देने वाले लोगों को अपने विरुद करके उन्हें बहकाया है हमारे बहु अब देख तेरी भूल ही तेरे जान के लिए खत्रा बन गई है मेरे मृत्यों का समय अभी तक आया नहीं है नायक और जादा समय नहीं है मेरी आखरी सांस तक और मेरा आखरी पल आने तक तेरे ही विरुद इस राज्य के लोगों के लिए मैं लड़ता रहूंगा छीन कर खाने वाले कुटे चोटे राजा ओवना रंगधा राजा को मारने वाला तू नायक कहलाने के नायक नहीं है बकवास बंद कर कमीने मेरे सामने उची अवाज में बात करने की हिम्मत कैसे हुई तेरी मैंनच करके खाने वाला शरीर है मेरा तेरी तरह छीन कर ठूसने वाला बैमान नहीं हूँ मैं समझ गया कमीने ए मुद्धन्ना इस राजमेल की प्रजा के सामने मैं तुझे आगाह करता हूँ दूसरों के स्थान को हत्याने वाले कवरवा सोर मासूम लोगों की हत्या करने वाले रावणा सोर और दूसरों का हक छीनने वाले कंसा सोर जब ये सब मारे जा चुके हैं तो तू क्या चीज है मैं ही मृत्य हूँ मुद्धन्ना शान्त है तो मृत्तू अगर जाक गया तो मृत्य हो थो इस चित्र दुर्ग राज्य में कदम रखकर वर्षों से अखाडे में मेहनत करके हर मुसिबत का सामना करके तो जैसे घमंड में रहने वाले घमंडी का घमंड चूर चूर करने के लिए पैदा होकर आया हुआ मर्ग की तरह एक हिम्मत वाला शेर हूम है इस धर्ती पर मुझ जैसे हजारों लोग पैदा हुए हुँगे लेकिन आज के बाद इस चित्र दुर्ग में तेरी कोई चाल नहीं चलेगी सिंगहासन हासिल करने का सपना छोड़ दे और अच्छी जिन्देगी जीने की आशा कर इस राज महल के असली बार इसको ही यह सिंगहासन लोटा दे अगर लोटा देगा तो ही अच्छी से जी पाएगा नहीं तो लेके जाओ इस ग्राज दुर्ग को झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो करिख्या ए मुड्या झ। प्रोप्ट लोग्ड़ लोग्द एक टूग्ड़ एक नग्लिय अग्टर फखवारत बुड़ लोग्टर था रिप पारी लोग्टर करिक हैं एक बुड़ारत फे मिल आए पार्मिक्टर एक नूद भार करें वोरे कि अजया बंगे अपार वो में उन्हार तो कि एक अटे थै होई होई और खाँ झाल तो आई एाँ, वर राँ, भाँ.. पाँ, वर भाँ, वर लुआ एाँ, पाने झाला, व्क ठाँ, कि न चाले सा में पाँ, राँ, पाँ, रुआ जाँ, वजयों वित्वी दिस एाए सम्स्टविस, कि न जाँ एते प्वाराँ ... जाहा पाशा मां पार्श तुम्ही अविदि मृणख हो बेटा तुम्ही अफली मर्द हो बेटा मिट्टी में तेरे जैसे असली हीरे ने चन्म लिया है यह देख कर इस उड़े के अंदर जवानों की जैसी ताकत आ गई है उस खतरनाक और खुंखार शेर से एक शूर वीर की तरह है अकेले ही लड़कर तुमने उसका काम तमाम कर दिया कितनी हिम्मत है क्या जोच है मान लिया माल लिया तुम सक्मेवीर हो हा रोज यहां पर इक शेर आता था लेकिन आज सवाफ शेर आया है, तुम असली शेर हो, इस राज के असली शेर वर्मा, क्या है ये सब, और तुम लोग यहाँ पर कैसे आ गए, वो सब मैं बाद में बताता हूँ, पहले यहाँ से निकलते हैं, चलिए, हाँ, चलो भाईया, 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 काल कोठरी से वर्मा भाग गया है, भाईया और उसके साथ, राजी के मंतरी जी और काल कोठरी में बंद राजा, उन दोनों को वो भागा ले गया है, भाईया इतना ही नहीं, हाँ, हमारे शेर को भी उसने मार दिया चुक हो जा कमीने, तु मेरे भाई कहलाने के लाइक नहीं है उसे जान से मारना छोड़के, अपनी जान बचाने के लिए भागते चलाया तेरे जैसे कायर लोगों को, जिन्दा रहने के कोई हक नहीं कोई हक नहीं है अरे, देवल जी, क्या हो, अरे, आप इंसान है कि नहीं, यह आपको छोड़ने भाई है न, अपनों को पर रहे चोड़ेंगे देवल जी, अपने आपको समाल लिए, अपने रोग चाहिए वही पर अप मैं चुप नहीं डाड़ सकता, मैं उसे चाह कर माँ क्या होगा किसी की जान लेने के लिए, जिद्दी की बरबाद करने के लिए हमेशे तयार रहते हैं गलती तो वह कर रहा है न, उसे ही भुगतना चाहिए, लेकिन तुम लोग सब सही होना पर क्यों भुगत रहे हो आपके छोटे भाई तो नहीं रहें, मंजले भाई मौत से लड़ रहें और तुम इन मामलों में नहीं पड़ोगे मेरा कोई बेटा नहीं है, मैं तुम सबको ही अपना बेटा मानते थे तुम्हारा भाई अपने स्वार्थ के लिए किसी की भी जान लेने के लिए हमेशा तयार रहता है तुमने आज तक जो किया बस हो गया आप कुछ भी कहो, मैं अब बीना लड़े चुप नहीं बैठ सकता, मज़े माप किजिए अज अजू हुआ है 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 इंसान हो कर भी जान मर जैसा बरताव मत करो और कितने लोगों के जान लोगे तुम है क्यों इतना लालजपाल रखा तुम ने है łणétais बीच बोने से में कुछ नहीं होता धरती के मिठी में भी छमता होनी चाहिए पति वरणा अ tit कि एनकी और उनकी वजे से उनका राज्य इंब बड़ा और उनका सप्णा भी पूरा हुआ हो तो अब तो मुझे ज्ञान सिखाने आई हुई है तेरी तुम्हे ना मुझे पति व्रता बनके रहना है ना ही मुझे रानी बनके रहना है इसलिए मैंने फैसला किया है आप मुझे जान से मार देंगे तो भी चलेगा पर मैं सच बोल करी रहूंगी आपके सारे गुनाहों को कबूल करूंगी मैं प्राण अपने प्राणों के रक्षा कीजिए आप आपके अंत का समय दूर नहीं है तेरे पती वरता का गुण अब सामने आ गया ए बोल कुलक्षेनी मेरे खिलाफ अवाज उठाए जी तो तुझे अपने साथ रज्ज्या अफाएगा हाँ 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 तुम लोग राजमहल के मुख्य द्वार से यह यहां कैसे हैं हाँ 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 कर दो कर दो बहुत बड़ा अनर्थ हो जाता मुदन्ना जी तो हमारे नायक है उस महान इंसान की धर्मपत्नी आत्मःत्या कर रही थी हमारे नायक जी का मान सम्मान सब बिट्टी में मिल जाता नहीं मेरे इस हालत का कारण भी वही है यह आप क्या कह रही है हमारे जैसे कितनों पर वो भगवान नहीं है राक्षस है राक्षस है तुम लोग उसकी सचाई नहीं जानते अगर सच जानते होते तो तुम लोग उसे कभी जीवित नहीं रहने देते लेकिन मा राज महल में जब सैनिकों के साथ अन्याय होता है तो वो उनका साथ देते हैं और राजा का सामना कर और कितने वर्षों तक रक्षकों जैसा गुलाम बन कर रहूंगा मैं आपकी बातें सो आना सच है नायक जी मड़ी करी के राजा आदिति के युग में आपने उनके लिए जो किया और युद्ध में उनका साथ देखर आपने उनके उपर जो उपकार किया शायद वो राजा उसे भूल गए हैं मड़ करी के राजा को युपकार नहीं भूलना चाहिए था उनके पुत्रों को छोड़ कर देखिए तो उनके छोटे भाई सर्जे नायक को राजे सौप देने के बदले वो सब भूल कर ओवन्ना नायक को राजा बना कर उसका राज्या भी शेक करवा दिया सर्जे राजा के बच्चे लिंगन्ना राजा और छोटे राजा को सिंहासन मिले गात्यों सौपवा उनके साथ मैं भी राज कर सकता हूं नायक जी ओवन्ना राजा को सिंखासन देने के वक्त जो सैनिकों को देना चाहिए था वो सब भूल गए इन बातों की बज़े से सैनिकों के मन में राजा के प्रती द्वीश है इन सब बातों का अगर हम लोग अभी फायदा उठाएं तो इसका मतलब मुदन्ना की अगुआई में सैनिकों को न्याय मिलेगा विश्वास दिलाओ सैनिकों के पक्ष में मैं खड़ा रहूंगा और मेरा साथ सैनिक भी देंगे तब वो अवन्ना राजा को स्वार्गी की प्राप्ती होगी और मुझे राज महल प्राप्त होगा अपिस दोखे बाज ने इतने दिनों तक नाटक करके सिर्फ सैनिकों के साथ ही नहीं राज महल के लोगों के साथ भी चल किया है उसे इसकी सजा अवश्य मिलेगी उस नायक मुद्धन्ना जैसे नर्पिशाज को, लोगों की बली चढ़ाने वाले को ऐसे ही नहीं चोड़ना चाहिए वो जहां पर दिमिले उसे तुरंट बंदी बना लो राज महल से धोखा करने वाले के साथ क्या करना चाहिए नहीं चोड़ना चाहिए मारना है मारना है नहीं चोड़ना चाहिए वो राज महल के बाहर नहीं जाना चाहिए उसे बंदी बना लो जाओ प्रभू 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 बहुत बड़ी मुसीबद आ रही है इसी क्षण हमें यह से निकलना होगा चलिए मुझ पे मुसीबत आएगी इस मुदन्ना को कौन मुसीबत मेंठालेगा हांो सारे सेहनिक कीविरुद्ध हो जया है आपकी सारी सचाइनिकों को पता लग गई वो गुस्से में आपको ढूंसे के लिए निकले हैं आयो चली ओंप सेनिकों से मैं बात करूंगा वो लोग मेरी बात मानेंगे आपको मेरी बातों पर भरोसा नहीं है तो देखिए देखो सभी जगे देखो जाओ इसे भी बंदी बना लो दंडनायक जी मुदन्ना कहीं पर भी नहीं मिले वो नर्पिशास मुदन्ना भागना नहीं चाहिए वो कहीं ब्याओ से पकड़ लो पहल की परजा के सामने हम उसे उसके कर्मों की सजा देगे ले चलो इसे ले चलो बेटा बेटा तुम्हें कुछ हुआ तो नेना मुझे कुछ नहीं हुआ है मां बहन जी आप कौन हैं बोलिये बहन जी लगता है मैंने आपको कहीं देखा है मैं करने कमा हूँ क्या कहा करने कमा मतलब है हमारे राज महल के छोटे राजा की धर्म पक्ति है आप यह मेरा बेटा वर्मा है यह सब क्या है मां महल में रानी का जीवन व्यतीत करने वाली आप आज इस गाउं में ऐसे हालत में रह रही हैं यह सब कैसे हुआ मां आपके इस परिस्थिती का कारण कौन है मां बताइए कौन है मुदन्ना नायक ने भारी सभा में सबके आँखों के सामने राजा ओवन जी का सर काट दिया मुदन्ना से वहाँ पर रहने वाले राजा के खांदान के सारे लोग और सारे सभा प्रमुख बहुत घबरा गए थे सबी मुदन्ना के विरुध आवाज उठाने लगे वैसे में उसके विरुध कोई आवाज ना उठाए इसलिए राज महल में रहने वाले प्रमुख लोगों को, राजा के भाईयों को, उनके रिष्टदारों को स्टैनिकों के द्वारा मुदन्ना ने मरवा दिया, वो सब उनकी बुरी किस्मत थी, मंत्री जी उसी समय मैंने अपने पती को भी खो दिया, महराज को वहीं छोड़क मैं अपने बेटे वर्मा को बचाने के लिए, अपना भेश, अपनी भाषा, सब बदल कर सारे गाउं घूंते हुए, इस छोटे से गाउं में आ गए, मैं और मेरा बेटा, अपने अतीत को भुलाकर, इस गाउं में आकर बस गे, मंत्री जी, आप राजा के खांदान से हैं, यह जाने बिना ही, हमने ना जाने क्या क्या कहती है आपसे, हमें शाह की जीएगा, वर्मा जी, आप इतने बड़े खांदान से हैं, पता नहीं था, अंजाने में हमने आपका बहुत अपमान किया है, हमें माप कर दीजी, आप सबने हमें जीने की उम्मीद दी, बहुत बड़ा है आपका, मैं मरते दम तक आप लोगों का साथ दूँगा, वो सब तो ठीक है, अब हमें आगे क्या करना है, यह सोचना होगा, महा भारत में कौर्वों की संख्या सौ के उपर थी, श्री कृष्ण पांडवों के साथ थे, इसलिए धर्म की अधर्म पर जीत हुई थी, इसी तरह हम भी उन पर विजय प्राप्त करेंगे, जो मेरे मन में था, वो आपने कह दिया, महाराज, आपकी बात सुनकर मुझे बहुत प्रसनता हुई, याद रहे, दुश्मन कितना भी शक्तिशाली हो, अगर हम सभी मिलकर एक साथ युद्ध करेंगे, तो अवश्य ही जीत हमारी होगी, चाहे मेरी जान चिली जाए, लेकिन हम लड़ेंगे, मंत्री जी, सिर्फ आवेश में आने से कोई फाइदा नहीं होगा, वर्मा, हमें कुछ भी करके, मुदन्ना के सैनिकों को अपने पक्ष में करना ही होगा, पर सैनिक हमारे पक्ष में क्यों आएँगे, वो क्या है महाराज, मंत्री जी, तुम कौन हो बेटी, बर्मा, उस दिन जो लड़की संदेश लेकर आई थी, वो यही है, मतलब हमारे बारे में संदेश तुम्हें ने पहुचाया था, हमसे जो कहा गया था, हमने वही किया, अब वो मुसीबत में है, खृप्या करके उन्हें बचा लीजिए, दया कीजिए, उन्हें आपकी ज़रूरत है, प्रणाम मंत्री जी, सीथा बेटी कहा है? मुदन्ना की जालों में फसे वे लोगों में से, एक मुनी महल की राजकुमारी सीता भी है, चित्रदुर्ग महल में, रानी बनाने का सपना दिखा कर, सीता को अपना गुप्चर बनाया उस नायक मुदन्ना ने, लेकिन मुदन्ना की पत्नी ने सब को मुदन्ना की सचाई बता कर, उन्होंने वर्मा और उसके दोस्तों की हत्या होने से बचा लिया, और इसके लिए उन्होंने खजाना ग्रेह में अपनी दासी के हाथों संदेश पहुँचाया, उसके बाद विलाई चोट गाउं में, जब मुदन्ना अपने सैनिकों के साथ गया, तो कनक्तमा और वर्मा की मुदन्ना से जान बचाने वाली सीता ही थी, मुदन्ना के साथ रहकर उसके चालों को नाकाम करने वाली सीता ही थी, ऐसा क्यों बेटी, मुनी महल की राजकुमारी होकर भी आपको इसमें पढ़ने की क्या ज़रूरत थी? बच्पन से ही, मुझे वो महल बहुत पसंद था, उस वक्त मैं ना समझ थी, कुछ नहीं जानती थी, आप लोगों का साथ मिला, तो समझ में आया कि सच क्या है? इस से पहले कि वो मुदन्ना राजमहल से भाग जाए, हमें उसे हर आल में पकड़ना होगा, चलो सब लोग, यहां आपको किसी से डरने की जरुवत नहीं है, आराम से रहें यहां, ढर? मुझे किस बात का ढर है, परन्तु दिल को आराम नहीं मिल रहा, कुछ भी करके हां से निकलना है, चित्र दुर्ग महल में दुश्मान या सैनिकों को होने दो, चाहे कोई भी मेरे विरुद हो जाए, सबसे पहले उनके साथ रहने वाले सैनिकों को अपना गुलाम बना रहा है मुझे, शेर के जैसा हूँ मैं, किसी को भी इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाला या मुदन्ना, सुनाय भाईयों, मुद्धन्ना राज महल से भाग गया ऐसी खबर है, सल्च कह रहे हो भाई, हर जगा यही बात चल रही है, सारे गाउवाले डरे होया है, उन्हें लगता है पता नहीं उनके साथ अब क्या होगा, कल सुबै वहाँ क्रीडा प्रतियों के दा में हर अपन के लोगों के साथ मिलकर खेल के मैदान में ही जगडा हो गया था, कल क्रीडा उत्सव फिर से होने वाला है, और कल वहाँ पर युद्ध भी होगा, बाकी सब कुछ तो नागेश्वरी देवी को ही पता है, महा मंत्री जी, सेना ध्यक्ष जी, इस बार क्रीडा उत्सव उसी तरीके से होना चाहिए जैसे कि वो होता आया है, उत्सव को पूरा करने में चाहे कितनी भी मुसीबिते आए, पर ये उत्सव रुकना नहीं चाहिए, आप निर्भय होकर तैयारी शुरू कीजिए, महा मंत्री जी, राज महल के चारो दिशाओं में हमारे वीर सैनिक पहरा दे रहा है, और इसलिए अपराधी मुदन्ना का इस महल में प्रवेश करना मुश्किल है, अगर वो हमारे लोगों से बचकर किले के अंदर प्रवेश कर गया तो, हमारी स्तती बहुत भी खराब हो जाएगी महा मंत्री जी, चिंता मत कीजिए, इस बार हमारे उत्सव में वर्मा हम लोगों के साथ रहेगा, महा मंत्री जी, बोलिए महाराज, यदि हम लोग आज इस उत्सव के बारे में सोच पा रहे हैं तो उसका कारण सिर्फ ये वर्मा ही है, आज मैं आप सब के सामने एक फैसला सुनाता हूँ, सुनाईए महाराज, आज से वर्मा हमारे राज महल का प्रधान नायक होगा, प्रधान नायक वर्मा की, महाराज का फैसला हम सब के लिए मानने नायक जी हम लोग आपकी आग्या का इंतिजार कर रहे हैं, हमें सबसे बहतर तरीके से मुद्धन्ना के हर शातिर चाल से बचाने वाली ये सीता है, अगर आपको परिशानी ना हो तो हमारे सभी कारिय में आप ही आगे रहो, महाराज मुद्धन्ना के बारे में हम जो सोचते थे वो उससे ज्यादा चालाख है, उसकी चालों का पता लगाना किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन वो जो करता है वो सही लगता है, मगर सच्चाई तो हम जानते हैं कि वास्तव में मुद्धन्ना कैसा है, सुस्वल्यकर श blandभोस को AGA लोग में चभी ब सрыंसा手étique तरुकिक आ जैल्कित की जो लिए जो रिम्हें आड पहलत जो ऺगलीए जो पोकित क्बछा में ब gjा Came भाै शी साफनुल्यकरछ दारी Spring झाल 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 क्यों क्यों झाल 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 क्यों झाल क्यों झाल क्यों झाल झाल झाल